आज अपन CLASS10 में चैप्टर नंबर सेवन nirdeshank jyamiti यानी coordinate geometry के जो Important questions हैं, किस तरह के क्वेश्चन आते हैं उसके बारे में आज अपन पढ़ेंगे। इसमें पहला क्वेश्चन है, in which quadrant a point four minus five lies. इसका मतलब किस क्वाड्रेंट का मतलब किस चतुर्थांश में है ये बिंदु चार माइनस पाँच किस चतुर्थांश में आएगा। अब ग्राफ पेपर पे अपन को पता है कि ये चार भाग करते हैं, ये एक्स और ये x dash, y and y dash, ये फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड और ये फोर्थ चतुर्थांश है। अब इसमें ये एक्स जो है ये प्लस का और वाई भी प्लस का, तो प्लस प्लस वाला फर्स्ट में आएगा। एक्स डैश ये माइनस का है और वाई प्लस का है, तो माइनस प्लस सेकंड में आएगा। इसमें दोनों माइनस माइनस जो है वो थर्ड में आते हैं और इसमें आएगा प्लस और माइनस। ठीक है, अब आप देखो कि ये प्लस का है और ये माइनस का है, तो प्लस माइनस प्लस माइनस किस में आ रहा है, फोर्थ में, तो ये किस में आएगा, चौथे क्वाड्रेंट में यानी चतुर्थ चतुर्थांश में आएगा। सेकंड क्वेश्चन है, find the distance of three minus five from x axis and y axis, यानी बिंदु तीन माइनस पाँच की हमें एक्स अक्ष से दूरी निकालनी, एक तो एक्स अक्ष से और दूसरी है उसकी वाई अक्ष से दूरी निकालनी है। तो इसमें कोई दूरी का आपको सूत्र लगाने की ज़रूरत नहीं है। इसमें आपको क्या करना है, अगर इसको एक्स एक्सिस से डिस्टेंस निकालनी है तो देखो ये फर्स्ट जो है वो एक्स यानी भुज कहलाता है और ये सेकंड जो है वो वाई एक्सिस का पॉइंट है यानी ये कोटि कहलाता है। इसको एब्सिसा और इसको इंग्लिश में कहते हैं ऑर्डिनेट। तो जब एक्स अक्ष से दूरी निकालनी है तो आपको वाई वाला लिख देना है पाँच। ठीक है, इसमें प्लस माइनस आपको नहीं लिखना है बिकॉज डिस्टेंस हमेशा पॉजिटिव ही होती है। तो यहाँ पे माइनस पाँच की जगह अपन क्या लिख देंगे, पाँच। और वाई एक्स से अगर इसी क्वेश्चन में वाई एक्स से दूरी पूछे तो आप पहले वाला यानी एक्स वाला जो है वो आप लिख दोगे थ्री, तो ये आंसर आ गया। एक्स अक्ष से दूरी तो वाई वाला लिख देना है फाइव और वाई एक्स से पूछे तो एक्स वाला लिख देना है, ये आंसर हो गया। अब अपन थर्ड क्वेश्चन इसमें देखते हैं, find the distance of point three four from origin. तो किसी पॉइंट एक्स वाई की अगर ओरिजिन से डिस्टेंस निकालें, ओरिजिन का मतलब होता है जीरो जीरो से, तो इसका सीधा सूत्र होता है root of x square plus y square. अब यहाँ पे बिंदु क्या है, तीन चार है, तो ये एक्स हो गया और ये वाई हो गया। तो यहाँ पे सीधा इसकी वैल्यू, इसका मान रख देना है तीन स्क्वायर प्लस चार स्क्वायर। इसको आप हल करोगे, तीन का वर्ग होता है नौ, चार का वर्ग सोलह, सोलह नौ पच्चीस, पच्चीस का अंडर रूट ये कितना आ गया, पाँच, इसका उत्तर हो गया। अब चौथा क्वेश्चन है, distance between three one and eight six, बिंदुओं तीन एक और आठ छः के बीच में हमें दूरी निकालनी है। तो दूरी का सूत्र अपन जानते हैं, देखो हमें यहाँ पे एक तो बिंदु है तीन एक और दूसरा बिंदु यहाँ पे है आठ छः, इन दोनों के बीच दूरी निकालनी। तो आपको पहले बिंदु को एक्स वन वाई वन ले लेना है, दूसरे बिंदु को एक्स टू वाई टू ले लेना है। अब दोनों के बीच दूरी का सूत्र होता है under root X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर। अब आपको क्या करना है, एक्स वाले में से एक्स वाला माइनस करना है, ये X two minus X one, ठीक है, आठ माइनस तीन का होल स्क्वायर, ठीक है, आठ माइनस तीन का होल स्क्वायर प्लस छः माइनस एक का होल स्क्वायर, यानी Y two minus Y one का होल स्क्वायर, या छः माइनस एक का होल स्क्वायर, ये कितना हो गया, आठ माइनस तीन यानी पाँच हो गया, और पाँच का फिर स्क्वायर करना है बाद में, तो पाँच का स्क्वायर कितना होता है, पच्चीस। उसी तरह से यहाँ पे छः माइनस एक पाँच, पाँच का स्क्वायर कितना हो गया, पच्चीस, तो ये हो गया अंडर रूट पचास, ठीक है, दिस इज आंसर. अब अपन इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्थ देखते हैं, find mid point of A and B. अब mid point निकालना है, जैसे यहाँ पे पहला पॉइंट है इधर दो छः और दूसरा पॉइंट दिया है यहाँ पे चार जीरो, तो ये पॉइंट है एक्स वन वाई वन, ये हो जाएगा आपके एक्स टू वाई टू। तो अगर इसका मध्य बिंदु निकालना है आपको, mid point का मतलब होता है मध्य बिंदु, तो मध्य बिंदु के निर्देशांक निकालने का सूत्र होता है, यहाँ पे x निकालने के लिए X one plus X two by two करेंगे, कॉमा, और y निकालना है तो Y one plus Y two by two, यानी इन दोनों को ऐड करके आधा कर देना है, जोड़ करके आधा कर देना है। तो ये हो जाएगा, देखो ये X one plus X two यानी दो प्लस चार बटा दो कॉमा, और y निकालने के लिए छः प्लस जीरो बटा दो, छः प्लस जीरो बटा दो, तो ये कितना आ जाएगा छः बटा दो, और ये भी आ गया छः बटा दो आ गया, तो ये उत्तर आ गया तीन कॉमा तीन। तो ये जो मध्य बिंदु आएगा उसके निर्देशांक कितने हो गए आपके, तीन तीन हो गए, ठीक है। अब सिक्स क्वेश्चन, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, if distance between nine Y यानी नौ वाई और सिक्स जीरो के बीच में जो डिस्टेंस है वो पहले से दे रखी है हमें फाइव यूनिट, तो हमें ये y का मान निकालना है। तो यहाँ पे पहला बिंदु जो है वो नाइन वाई है और दूसरा बिंदु इधर दे रखा है हमें सिक्स जीरो दे रखा है। अब इन दोनों के बीच जो दूरी है वो फाइव यूनिट्स है, ठीक है, पाँच इकाई दूरी पहले से दे रखी है, तो ये d का मान हो गया है ना, और ये हो गया अपने एक्स वन वाई वन हो गया, ये हो गया एक्स टू वाई टू हो गया। तो इन दोनों के बीच दूरी हमें पहले से दे रखी है और हमें यहाँ पे एक y मिसिंग है, एक नंबर यहाँ पे अज्ञात है, तो हमें इसमें y का मान निकालना है। तो अपन क्या करेंगे, पहले दूरी का सूत्र लिखो, दूरी इज इक्वल टू क्या होता है, root of X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर। या फिर इसको अपन ऐसे भी लिख सकते हैं कि डी स्क्वायर, अगर यहाँ से रूट हटाऊंगा तो उधर स्क्वायर लग जाएगा, तो डी स्क्वायर बराबर X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर। अब इसमें मान रख देना है, देखो डी कितना है पाँच, तो यहाँ पे पाँच का स्क्वायर हो गया, X two minus X one छः माइनस नौ, छः माइनस नौ का square plus Y two minus वाई वन यानी ज़ीरो माइनस वाई का होल स्क्वायर। तो ये हो गया इधर पच्चीस, छः माइनस नौ यानी माइनस तीन, माइनस तीन का स्क्वायर कितना होता है नाइन, प्लस में ही होता है। और यहाँ पे प्लस जीरो माइनस वाई का मतलब माइनस वाई और माइनस वाई का स्क्वायर करेंगे तो वाई स्क्वायर हुआ। अब नाइन इधर जाएगा, पच्चीस माइनस नौ बराबर वाई स्क्वायर, तो वाई स्क्वायर बराबर कितना आ गया सोलह, तो वाई बराबर अंडर रूट सोलह। तो अंडर रूट सोलह का मान चार होता है, लेकिन आपको यहाँ पे प्लस माइनस चार लिखना है, यानी यहाँ y के दो मान आएंगे, प्लस चार भी हो सकता है और माइनस चार भी हो सकता है। This is answer. अब next last question seven question देखते हैं अपन कि ए बी इज डायमीटर है ना, एक सर्कल है, ये वृत्त है, इसमें ये ए बी डायमीटर है, ये ए और ये बी। डायमीटर का मतलब ये वृत्त का व्यास है, ठीक है, डायमीटर का मतलब ये वृत्त का व्यास है। कोऑर्डिनेट ऑफ बी यानी बी के निर्देशांक जो है वो एक चार है, तो बी के निर्देशांक यहाँ पे आ गए एक चार, ठीक है। और सेंटर जो है उसके जो निर्देशांक है यानी कोऑर्डिनेट टू माइनस थ्री है, सेंटर कहाँ पे होता है, डायमीटर पे ही होता है, तो ये सेंटर ओ है, इसके निर्देशांक आ गए दो माइनस तीन। तो हमें इसमें निकालना है find the coordinate of A, यानी हमें ए के निर्देशांक निकालने हैं। तो अपन को पता है कि जो भी एंड पॉइंट होता है वो एक्स वन वाई वन और एक्स टू वाई टू होते हैं, तो ए के निर्देशांक अपन ने मान लिए यहाँ पे एक्स वन वाई वन मान लेंगे, और बी के निर्देशांक जो है उसको एक्स टू वाई टू मान लेते हैं, और ये जो बीच में है वो एक्स बार वाई बार ले लेते हैं, ठीक है। अब हमें यहाँ पे मध्य बिंदु, जैसे इसमें हमें क्या करना था, मध्य बिंदु के निर्देशांक यहाँ पे निकालने थे यहाँ पे। अब यहाँ पे ये अपन को पता है कि जो सेंटर होता है यानी जो वृत्त का केंद्र होता है वो व्यास का मध्य बिंदु भी होता है। इसका मतलब ये मध्य बिंदु है, तो मध्य बिंदु पहले से दे रखा है, एक छोर के दूसरे निर्देशांक भी दे रखे, हमें एक एंड पॉइंट के निर्देशांक निकालना है। तो अपन यहाँ पे सूत्र देखो, x कैसे निकालते हैं, x निकालने का सूत्र होता है x one plus x two बटा दो होता है ना, और y का सूत्र क्या होता है, y one plus y two बटा दो होता है। अब यहाँ ये x बार y बार हो गए अपने, ठीक है ना, जो आंसर पहले से दे रखा, तो अपन इसके सूत्र के नीचे मान रख देंगे। तो x बार के नीचे ये दो रख दो, दो बराबर एक्स वन, एक्स वन की जगह x one plus x two कितना है एक बटा दो। अब इसको वज्र गुणा करो, दो का गुणा दो से चार बराबर एक्स वन प्लस एक, एक को उधर बाई टी पी करेंगे तो एक्स वन बराबर चार माइनस एक, तो एक्स वन बराबर आ गया तीन, एक इसका निर्देशांक निकल गया तीन। अब उसी तरह हमें वाई वन निकालना है तो इस सूत्र में मान रखना है, ये वाई बार हो गया तो वाई बार के नीचे माइनस तीन बराबर y one plus y two, y two कितना है इसमें चार बटा दो। अब इसमें भी यहाँ पे वज्र गुणा, दो का गुणा माइनस तीन से तो माइनस छः बराबर वाई वन प्लस चार हो गया, चार को उधर बाई टी भी करो तो वाई वन बराबर माइनस छः माइनस चार हो गया, तो वाई वन बराबर कितना हो गया माइनस दस, यानी वाई वन का मान कितना आ गया माइनस। तो यही आपके आंसर आ गया कि ए के निर्देशांक कितने आएंगे, तीन और माइनस दस।